दोस्तों आज हम आपको एक I.R.S. अफिसर की रैंक और साथ वे वेतन आयोगा नुसार उनकी सैलरी कितनी होती है ये भी बताएंगे नमबर एक असिस्टेंट कमिशनर इनकी मासिक सैलरी 15,600 से लेकर 49,100 रुपे तक होती है प्लस ग्रिट पे अमाउंट 1,400 रुपे होती है नमबर दो, डेप्यूटी कमिशनर, इनकी मासिक सालरी 15,600 से लेकर 49,100 रुपे तक होती है, प्लस ग्रिटपी अमाउंट 6,600 रुपे होती है नमबर 3 जॉइंट कमिशनर इनकी मासिक सैलरी 15,600 से लेकर 49,100 रुपए तक होती है प्लस ग्रेट पे अमाउंट 7,600 रुपए होती है नमबर 4 अडिशनल कमिशनर इनकी मासिक सैलरी 37,400 से लेकर 67,000 रुपए तक होती है प्लस Grade पे अमाउंट 8700 रुपए होती है नमबर 5 commissioner इनकी मासिक salary 37400 से लेकर 6000 रुपए तक होती है प्लस Grade पे अमाउंट 10,000 रुपए होती है नमबर 6 Principal Commissioner इनकी मासिक salary 75500 से लेकर 8000 तक होती है नमबर 7 चीफ कमिशनर इनकी मासिक सैलरी 75,500 से लेकर 80,000 रुपे तक होती है नमबर आठ प्रिंसिपल चीफ कमिशनर इनकी मासिक सैलरी 80,000 फिक्स होती है दोस्तो इस तरह से एक IRA सद्विकारी की मासिक सैलरी और रांक तै की जाती है झाल झाल